हेलो दोस्तों, मैं Aakash Garg स्वागत करता हूं आप सभी का फिर से एक नई वीडियो में। और आज हम इस वीडियो में जानने वाले हैं एलआईसी के जीवन उत्सव प्लान का ऑप्शन टू, जो कि है Flexi Income Benefit. तो इससे पहले वाली वीडियो में हमने जाना था एलआईसी के plan Jeevan Utsav plan number 871 के बारे में, और उसके एग्जाम्पल में हमने ऑप्शन वन की मदद से जाना था कि उसमें आपको क्या-क्या बेनिफिट्स मिलते हैं। लेकिन आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि अगर आप जीवन उत्सव प्लान में ऑप्शन टू लेते हैं तो उस केस में आपको क्या-क्या बेनिफिट मिल जाते हैं। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। तो यहाँ पर एग्जाम्पल शुरू करने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर अभी तक आपने हमारी जीवन उत्सव प्लान की कंप्लीट वीडियो नहीं देखी है तो प्लीज़ आप वो वीडियो ज़रूर देखें, तभी आपको ये जो एग्जाम्पल हैं वो यहाँ पर ऑप्शन टू में समझ आने वाला है। तो यहाँ पर हमने जो प्रीवियस वीडियो में एग्जाम्पल लिया था ठीक उसी को ध्यान में रखते हुए ही यहाँ पर हम option two flexi income benefit के ऑप्शन को समझने वाले हैं। तो यहाँ पर एग्जाम्पल को समझने के लिए हम मान लेते हैं जो आपकी एज है वो तीस साल की है और जो पॉलिसी का सम एश्योर्ड है वो आप दस लाख रुपए का लेना चाहते हैं। और यहाँ पर हम जो प्रीमियम पेइंग टर्म लेना चाहते हैं वो मान के चलते हैं कि हम सोलह साल की लेना चाहते हैं। तो यहाँ पर अगर हम इस पॉलिसी के प्रीमियम की कैलकुलेशन करते हैं तो यहाँ पर ये जो प्रीमियम आएगा वो आएगा अट्ठावन हज़ार सात सौ पचास रुपये का, जो कि ये ईयरली प्रीमियम है। इसके साथ साथ जो जीएसटी का अमाउंट है वो भी आपको यहाँ पर पे करना होगा। तो हमारे एग्जाम्पल में प्रीमियम पेइंग टर्म सोलह साल की है, तो इसीलिए आपको इसमें सोलह साल तक प्रीमियम की पेमेंट करनी होगी। जब यहाँ पर सोलह साल पूरे हो जाएंगे तो उसके बाद आपको प्रीमियम की पेमेंट नहीं करनी है। उसके बाद यहाँ पर आपको दो सालों के लिए वेट करना होगा, जो कि आपका डेफरमेंट पीरियड होता है या फिर वेटिंग पीरियड होता है। उसके बाद यहाँ पर जब पॉलिसी का नाइनटीन्थ ईयर आएगा तो उस टाइम पर यहाँ पर आपको इस पॉलिसी के बेनिफिट मिलते हैं। अब यहाँ पर काफ़ी लोग सोचते होंगे कि ये नाइनटीन्थ ईयर कहाँ से आया, तो उसके लिए एलआईसी की तरफ से टेबल प्रोवाइड की गई है जिसमें क्लियरली लिखा है कि अगर आप सोलह साल की प्रीमियम पेइंग टर्म लेते हैं तो उसमें आपको नाइनटीन्थ पॉलिसी ईयर से इस पॉलिसी के बेनिफिट मिलना शुरू होंगे। ठीक इसी तरह से अगर आप दस साल की प्रीमियम पेइंग टर्म लेते हैं तो आपको थर्टीन्थ ईयर से पॉलिसी के बेनिफिट मिलना शुरू होगी। और अगर आप पाँच साल की प्रीमियम पेइंग टर्म लेते हैं तो इलेवेंथ पॉलिसी ईयर से इस पॉलिसी के बेनिफिट आपको मिलना शुरू होंगे। तो यहाँ पर जब पॉलिसी का नाइनटीन्थ ईयर होता है तो उस टाइम पर आपको Flexi Income Benefit मिलेगा। यहाँ पर जो हमारा ऑप्शन टू है वो है Flexi Income Benefit. तो अगर आप ऑप्शन टू के बेनिफिट्स को रीड करते हैं तो उसमें लिखा गया है कि आपको Flexi Income Benefit जो मिलेगा वो आपके बेसिक सम एश्योर्ड का टेन परसेंट मिलने वाला है। तो हमारे एग्जाम्पल में जो हमने बेसिक सम एश्योर्ड लिया है वो दस लाख रुपए का लिया है। तो दस लाख रुपए का अगर हम टेन परसेंट करते हैं तो एक लाख रुपए का Flexi Income Benefit आपको मिलने वाला है। इसी के साथ साथ यहाँ पर यह भी लिखा हुआ है with an option to defer and accumulate the payouts at 5.5% compounded interest. इसका मतलब ये है कि अगर आप इस अमाउंट को लेना चाहें तो ले सकते हैं और अगर आप इस अमाउंट को नहीं लेते हैं तो आपका ये जो अमाउंट है वो इकट्ठा होता रहेगा या एक्यूमुलेट होता रहेगा और जो भी आपका बैलेंस अमाउंट होगा उस पर यहाँ पर आपको 5.5% का ईयरली इंटरेस्ट भी मिलेगा, जो कि कंपाउंडेड इंटरेस्ट है। आइए इसको एक टेबल की मदद से समझते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे पास एक Excel Sheet अवेलेबल है। सबसे पहले हम यहाँ पर एज एंटर करते हैं 30 इयर्स की, उसके बाद पीपीटी एंटर करते हैं यानी कि प्रीमियम पेइंग टर्म 16 साल की। उसके बाद यहाँ पर सम एश्योर्ड दिया हुआ है जिसमें हम 10 लाख रुपए का अमाउंट एंटर कर देते हैं। ये अमाउंट एंटर करने के बाद यहाँ पर आप देख पाएंगे कि जो भी हमारा डेटा था वो यहाँ पर चेंज हो चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हैं जब इस व्यक्ति की एज 49 इयर्स की होगी तो उस टाइम पर यहाँ पर इन्हें 1 लाख रुपए का अमाउंट मिलेगा, जो कि आपके सम एश्योर्ड का 10% होता है। हमने देखा था नाइनटीन्थ ईयर में इनको ये अमाउंट मिलने वाला है। 30 ईयर्स की एज में ये पॉलिसी लेते हैं तो 49 ईयर्स की एज में इनको पहला Flexi Income Benefit मिलेगा। अगर आप इस बेनिफिट को लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, उसका 75% अमाउंट आप विड्रॉ कर सकते हैं। एलआईसी की तरफ से लिखा गया है कि जो भी आपका Flexi Income Benefit है उसका 75% अमाउंट आप इसमें विड्रॉ कर सकते हैं। अगर यहाँ पर आप इस 1 लाख रुपए के अमाउंट को विड्रॉ नहीं करते हैं तो नेक्स्ट ईयर आपका ये जो अमाउंट है वो हमारे एग्जाम्पल के अकॉर्डिंग 2,05,500 रुपये का हो जाता है। आइए एक बार मैं बताता हूँ कि ये अमाउंट कैसे हुआ। 1 लाख रुपए का अमाउंट ये जब हुआ है आपको जो आपकी 49 इयर्स की एज में मिलना था। उसके बाद 1 लाख रुपए का अमाउंट आपको अगले साल भी मिलेगा जो कि 50 इयर्स की एज में आपको मिलना था। तो ये दोनों का अमाउंट मिला के होता है 2 लाख रुपए का, लेकिन यहाँ पर लिखा गया है 2,05,500 रुपये। तो आपका जो पिछले साल का बैलेंस था 1 लाख रुपए का, उस पर यहाँ पर आपको 5.5% का इंटरेस्ट भी दिया गया है जो कि 5,500 रुपये का है। तो ये टोटल अमाउंट मिला के आपका 2,05,500 रुपये हो जाता है। ठीक इसी तरह से अब भी आप अपने अमाउंट को विड्रॉ नहीं करते हैं तो नेक्स्ट ईयर आपके अमाउंट में 1 लाख रुपये ये फ्लेक्सी इनकम का ऐड होगा और साथ ही साथ 2,05,500 रुपये पे 5.5% का इंटरेस्ट ऐड हो जाएगा। तो इसी तरीके से हर साल जो आपका फ्लेक्सी इनकम है और जो इंटरेस्ट है वो यहाँ पर ऐड होता रहेगा, जिसकी कैलकुलेशन आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। ठीक इसी तरह से अगर आप 60 की एज तक इस अमाउंट को विड्रॉ नहीं करते हैं तो ये जो आपका अमाउंट है वो 16,38,560 रुपये के करीब हो जाता है। अगर आप यहाँ पर 60 की एज में इस अमाउंट को विड्रॉ करना चाहते हैं तो आपका ये जो टोटल फंड है उसका 75% यानी कि 12,28,919 रुपये आप यहाँ पर इसमें से विड्रॉ कर सकते हैं।
ये हमने बात की है केवल Flexi Income Benefit की, यानी कि अगर आप जीवित रहते हैं तो उस केस में आपको क्या बेनिफिट मिलते हैं। ये जो मैंने आपको Flexi Income Benefit बताया है और साथ ही साथ जो ये इंटरेस्ट बताया है वो यहाँ पर गारंटीड है, जो कि आपकी पूरी लाइफ टाइम गारंटीड रहेगा। तो आइए अब एक एग्जांपल लेके समझते हैं कि इस पॉलिसी होल्डर की अगर डेथ हो जाती है तो उस केस में इस पॉलिसी होल्डर के नॉमिनी को क्या-क्या बेनिफिट्स मिलते हैं। तो यहाँ पर हम एग्जाम्पल के लिए मान लेते हैं कि जब पॉलिसी का ट्वेंटी सिक्स्थ ईयर होता है तो उस टाइम पर इस पॉलिसी होल्डर की डेथ हो जाती है। तो यहाँ पर डेथ के केस में जो भी नॉमिनी व्यक्ति होता है उसको सम एश्योर्ड ऑन डेथ दिया जाता है और साथ ही साथ जो भी आपकी पॉलिसी के गारंटीड एडिशन है वो भी यहाँ पर आपको मिलते हैं। तो आइए एक बार यहाँ पर जानते हैं कि इस पॉलिसी में आपको कितना गारंटीड एडिशन मिलता है। तो यहाँ पर एलआईसी की तरफ से कहा गया है कि अगर आपका एक हज़ार रुपये का सम एश्योर्ड है तो उस पर आपको चालीस रुपये का गारंटीड एडिशन मिलता है। तो यहाँ पर जो हमारा सम एश्योर्ड है वो दस लाख रुपये का है। तो दस लाख रुपए के सम एश्योर्ड का जो अगर हम गारंटीड एडिशन कैलकुलेट करते हैं तो वो यहाँ पर चालीस हज़ार रुपये सालाना आता है। और यहाँ पर जो हमारी पॉलिसी की प्रीमियम पेइंग टर्म है वो सोलह साल की है। तो इसका मतलब ये है कि यहाँ पर हमें सोलह सालों के लिए गारंटीड एडिशन मिलने वाला है। यहाँ पर एलआईसी की तरफ से क्लियरली लिखा गया है कि जो भी हमारी प्रीमियम पेइंग टर्म होती है उतना ही आपको यहाँ पर गारंटीड एडिशन मिलेगा। काफ़ी लोग यहाँ पर गलती ये करते हैं कि ट्वेंटी सिक्स ईयर में डेथ हुई है तो ट्वेंटी सिक्स ईयर का गारंटीड एडिशन कैलकुलेट करते हैं, लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं है। जितने साल की भी प्रीमियम पेइंग आपकी टर्म यहाँ पर दी गई है उतने साल का ही आपको गारंटीड एडिशन मिलेगा। तो सोलह साल का अगर हम गारंटीड एडिशन देखते हैं तो वो यहाँ पर छः लाख चालीस हज़ार रुपये का अमाउंट हो जाता है। अब यहाँ पर बात आती है सम एश्योर्ड ऑन डेथ के अमाउंट की। तो यहाँ पर जो सम एश्योर्ड ऑन डेथ की कैलकुलेशन है वो आपको स्क्रीन पर देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर तीन कैलकुलेशन एलआईसी की तरफ से की जाती है। इन तीनों ही कैलकुलेशन में से जो भी ज़्यादा अमाउंट आता है वो आपके नॉमिनी को सम एश्योर्ड ऑन डेथ के रूप में दिया जाता है। तो अभी के लिए हम मान लेते हैं कि इन तीनों ही कैलकुलेशन में से दस लाख रुपए का जो अमाउंट है, जो कि बेसिक सम एश्योर्ड है, वो सबसे ज़्यादा आता है। तो दस लाख रुपए का आपको यहाँ पर बेसिक सम एश्योर्ड मिलेगा, प्लस में छः लाख चालीस हज़ार रुपये का आपको यहाँ पर गारंटीड एडिशन मिलेगा। साथ ही साथ यहाँ पर अगर आपने कोई भी अमाउंट विड्रॉ नहीं किया है तो जो भी आपका अमाउंट इकट्ठा हुआ था फ्लेक्सी इनकम के रूप में तो वो भी आपके नॉमिनी को मिलेगा। तो एलआईसी की तरफ से यहाँ पर क्लियरली लिखा गया है कि अगर आप अपने Flexi Income Benefit को विड्रॉ नहीं करते हैं तो जो भी आपका एक्यूमुलेट अमाउंट है वो आपके नॉमिनी को दे दिया जाता है अगर आपकी डेथ हो जाती है तो, या फिर अगर आप अपनी पॉलिसी को सरेंडर कराते हैं तो उस टाइम पर भी आप इस अमाउंट को ले सकते हैं। तो अभी के लिए हम मान लेते हैं ये जो पॉलिसी होल्डर हैं उन्होंने अपने फंड्स में से कोई भी अमाउंट विड्रॉ नहीं किया था। तो यहाँ पर जब पॉलिसी का ट्वेंटी सिक्स ईयर होगा तो उस टाइम पर इस व्यक्ति की एज जो होगी वो होगी छप्पन साल की। तो उस टाइम पर जो आपका अमाउंट होगा एक्यूमुलेटेड अमाउंट, वो होगा नौ लाख बहत्तर हज़ार एक सौ सत्तावन रुपये का। तो आपका जो सोलह लाख चालीस हज़ार रुपये का अमाउंट था उसके साथ साथ आपको नौ लाख बहत्तर हज़ार एक सौ सत्तावन रुपये का अमाउंट भी मिलने वाला है।
तो इस तरीके से आप भी जो डेथ के केस में अमाउंट है उसकी कैलकुलेशन कर सकते हैं। और अगर आपने यहाँ पर बीच में कोई अमाउंट विड्रॉ कर लिया था आपके Flexi Income Benefits में से, तो वो अमाउंट यहाँ से डिडक्ट करके जो आपका बैलेंस फंड है केवल वही आपके नॉमिनी को दिया जाता है। तो यहाँ पर मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये जो Flexi Income Benefit है ये ऑप्शन ज़रूर समझ में आ गया होगा। यहाँ पर मैं आपको एक बात और बताना चाहूँगा कि आप एक रिटर्न रिक्वेस्ट दे के ये जो आपका Flexi Income Benefit है इसको विड्रॉ कर सकते हैं। आपका जो भी बैलेंस फंड है इसका 75% ही अमाउंट आप एक रिटर्न रिक्वेस्ट देकर विड्रॉ कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको एलआईसी के प्लान जीवन उत्सव प्लान 871 के option 2 flexi income benefit की कंप्लीट डिटेल्स मिल गई होगी। फिर भी अगर आपको कोई डाउट है तो उसके बारे में आप कमेंट में पूछ सकते हैं, जल्दी से जल्दी मैं उसका रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। तो अगर आपको वीडियो ये पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, साथ ही साथ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं क्योंकि इस तरह की लेटेस्ट वीडियोस मैं आप सभी के लिए लाता रहता हूं। धन्यवाद।